अब हमारा टॉपिक है कॉम्बिनेशन तो पहले ते दोनों में फर्क समझ लो बस और एक छोटा सा फॉर्मूला है कानी फतन तो ये टॉपिक पूरा हो जाएगा पर्मूटेशन की हम बात कर रहे थे पर्मूटेशन हम कहते हैं आरेंजमेंट दोनों में डिफरेंश समझेगा क्योंकि कुश्चन में डिफरेंश ही पता नहीं चलेगा तो पर्मूटेशन का मतलब है अरेंजमेंट अरेंजमेंट का मतलब हमारे पास ये तीन लोग हैं A, B, C और हम कह रहे हैं सिटिंग अरेंजमेंट ठीक है सर अब सिटिंग अरेंजमेंट भी मैं कह दूं तू का कह दूं सपोर्ज करो तो आप A, B को कर सकते हो, B, A कर सकते हो, A, C कर सकते हो, C, A कर सकते हो, B, C कर सकते हो, C, B कर सकते हो तो there are six ways of two person out of three in sitting arrangement लेकिन अब हम बात कर रहे हैं combination combination होता है, selection मैं आप से कहूं, selecting two ठीक है, for a game एक game के लिए आपको दो प्लेयर लेने, out of three तो आप कौन-कौन से किन-किन दो को ले सकते हो, A, B, C में से अगर दो की team आपको बनानी हो, तो किन दो को लोगे आप कितने option हो सकते हैं, बताएं आउट ओफ, A, B, C आपको दो प्लेयर चूज करने हो, अधिवा, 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 आवाज आ रही हैं? सर्फ थोड़ी लुक-णुक क्या आ रही है? ब्रेक हो रही आवाज अब आवाज आ रही है? जी बिटे बताओ अगर हमें A, B, C में से दो लोगों को लेना हो तो कौन से दो को आप लोगे जी नहीं समझ में आया कोश्चन शाहेन सिर्ट तीन ओक्षन हो जाएंगे कौन कौन से A, B, B, A, C, C, A, B, C, A, B, C, B A, B, B, A ये A, B, B, A क्या है सार दोनों सेम तीन हाँ तो मैं वही कह रहा हूँ तो A, B कहेंगे या B, A कहेंगे शाहेन मतले भी दोनों A की हो जाएंगे तो A की चीज बोलिये ना बिटे A, B A, B को ले लिया और A, C, A, B, C A, C को ले लिया और B, C को ले लिया तो में जो फर्क है बिटे बस कोश्चन में भी यही फर्क है आप सब बच्चे समझे अगर मुझे सिटिंग अरेंजमेंट चाहिए था तो मैंने क्या किया है मैंने अगर दो को लिया दो कौन से A, B को तो उनका सिटिंग अरेंजमेंट अलग-अलग हो सकता है A, B, B हो सकता है B, A, B हो सकता है सब बच्चे समझ लिए एकी चीज़ है बस फिर कोश्चन पूरा चैप्टर ही खता है अगर मैंने A, C को लिया A को और C को तो उनका अरेंजमेंट A, C, B हो सकता है C, A, B हो सकता है और अगर मैंने B, C को लिया तो उनका अरेंजमेंट B, C, B हो सकता है और C, B हो सकता है लेकिन जब मैं team की बात कर रहा हूँ तो मैं A, B को लूँ या B, A को लूँ एकी बात होगी तो मेरे पास sitting arrangement 6 है लेकिन टीम का selection सिफ three ways में कर सकता हूँ, बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? आ रही है सुछ. ठीक है सर तो यह फर्क है और यह हमारा answer है कि भई arrangement of two out of three is six, लेकिन selection of two out of three is three, that is the way. तो main फर्क कहा है, उसका मतलब समझ लीजे, actually होता क्या है इन permutation, जो position है वो matter करती है, please ध्यान से समझ लीजे बच्चे सब के सब, अभी मैं question change करूँगा, position क्या करेगी या matter करेगी? ठीक है? लेफ्ट में अगर A है तो अलग बात है, राइट में B है तो अलग बात है, लेकिन अगर लेफ्ट में B है और राइट में A है तो अलग बात है, समझ में आ रहा है? A, B अलग चीज़े, B, A अलग चीज़े लेकिन जब हम दो लोगों को बुलाएं कि आओ चलो तुम्हें खेलना है तो लेफ्ट में आके A खड़ा हो जाए ब्राइट में B या लेफ्ट राइट में A आजाए और लेफ्ट में B तो दोनों A की कहलाएंगे कहलाएंगे वो ही दो लोग तो महां पोजिशन मैटर नहीं कर रही है लेकिन कोशन समझ लीजिए आप सब बच्चे और यहीं पर हमारा जो एक्जाम में कोशन मनता है वो बात हो जाए देखो यहां देखो टम क्या कह रहा है सेलेक्टिंग कैप्टन एंड वाइस कैप्टन फ्रॉम थ्री अब बताओ बच्चे कितने वेज में आप सेलेक्ट कर सकते हो आपको तीन में से एक को कैप्टन बनाना है और एक को वाइस कैप्टन बनाना है अब हमारे पास कितने ओप्शन है कितने 6 6 क्यूंकि अब अगर आप यह करेंगे कि कैप्टन हमारा A है और वाइस कैप्टन हमारा B है तो हमारा एक option हो गया A, B लेकिन हो सकता है कैप्टन हमारा B हो और वाइस कैप्टन हमारा A हो तो हमारा हो गया B, A तो अब A, B और B, A अलग-अलग चीज़े हैं तो यहां कहां गडबड होगी कि word यूज़ कर रहा है selecting और मैं कहा रहा हूँ selection होता है combination बट यहां selection के साथ उसने position लगा दी के captain बनेगा एक wise captain बनेगा selecting two player तो अलग बात है दोनों same player है, same position लेकिन selecting captain wise captain वो फिर वो ही आपकी permutation हो गया सर समझ में आ गया पहली चीज़ दूसरी चीज़ सुन लिजे अगर मैं आप से कह रहा हूँ कि मुझे A, B, C में दो लोगों का sitting arrangement चाहिए तो बेटे होता क्या है आपको पहले दो लोग लेने पड़ेंगे फिर आप उनका arrangement करोगे के A, B और B, A आपको दो लोग लेने पड़ेंगे B, C ले लिया तो फिर उनका arrangement करोगे B, C और C, B आप उनका A, C लोगे तो उनको arrange करोगे A, C और C, A मतलब क्या है? मतलब यह हर permutation में अभी मैं score clear करूँ हर permutation में पहले selection involved होता है हर permutation में selection involved है selection कैसे involved है अब देख लो actually होता क्या है npr होता है sir n factorial upon n minus r factorial और sir ncr यह है बस एक formula आपका chapter खतम combination of r distinct object out of n combination c is equals to n factorial upon n minus r factorial और जितने हमारे पास हैं उसके factorial से हमें divide करना पड़ता है तो हमारे arrangement की जगे हमारा selection आजाता है तो अगर हम r factorial से divide कर दें किसको n factorial n minus r factorial को और n factorial n minus r factorial क्या है वो है हमारा npr तो npr divided by r factorial become ncr यह अगर मैं इसको cross multiply कर दूं तो npr is equals to ncr into r factorial यह मतलब है sir क्या मतलब है कि permutation में combination involved है पहले हम उन r object को select करेंगे और फिर हम उन r object को arrange करेंगे arrangement होता है r factorial अगर 10 है तो 10 को किस्ते है पहले वाले के लिए 10 दूसरे के लिए 9 तीसरे के लिए 8 7 तो फिर हम उसको arrange करेंगे तो यह है हमारे पास formula तो हमारा formula तो simple यह तो खेर मैंने involvement बता दिया हमारा formula simple क्या है कि ncr is equals to n factorial upon n minus r factorial into r factor तो अगर आपसे कहा जाए select 2 out of 3 तो इसका formula हो गया 3 c 2 तो 3 c 2 क्या हो गया 3 factorial upon 3 3 minus 2 3 minus 2 क्या होगा वही 3 minus 2 क्या होगा वही और 2 factorial तो कितना हो गया 3 factorial 3 minus 2 1 factorial into 2 factorial तो 3 को break करो 3 into 2 factorial upon 2 factorial answer is 3 तो इस तरह से हम ncr निकालेंगे लेकिन इसमें क्या है ध्यान से समझ यह actually मैं आपसे क्या कह रहा हूँ प्लीज देख लो सब बच्चे selection of दो चीज़ें बस चोटी चोटी चैप्टर सारे question कर लिजे आप selection of 2 out of 3 तो हमारे पास क्या है हमारे पास है 3 a b c और आपको क्या करना है आपको 2 को select करना select 2 तो अगर select 2 कर रहे हो तो हमारे पास क्या हुआ a b हो गया यह हमारे पास क्या हो गया b c हो गया यह हमारे पास क्या हो गया a c जरा सोच के देखो अगर आपने 3 में से 2 को select किया तो आपने कितने को reject किया यह एक formula हो गया या एक concept समझ लेजे तो अगर मैं आपसे कहूं कि reject one out of three तो that is just opposite of selection of two तो आप खुद सोचो अगर आपने A, B को select किया तो आपने C को reject किया अगर B, C को आपने select किया तो आपने A को reject किया अगर आपने A, C को select किया तो आपने B को reject किया yes or no yes sir तो actually क्या होता है actually क्या होता है होता यह है इदर देख लीजे इदर होता यह है कि selection of our objects out of n अब आप खुद बताओ तो बिचे अगर आपने is same as rejection of n minus r भाई n में से r ले लिए तो remaining समझ लो remaining को reject कर दिया out of n तो यह एक छोटा सा बिटे फॉर्मूला बन गया हमारा कि n c r is same as n c n minus r एक तरफ हम r को select कर रहे हैं और एक तरफ हम n minus r को select कर रहे हैं यह यह कह लिए n minus r का मतलब rejection कर रहे हैं तो n c r is same as n c n minus r अगर आप से इसका पूरूफ ही करा ले तो फॉर्मूले से ही आ जाएगा n c r का फॉर्मूला बताओ क्या हुआ n c r का फॉर्मूला अगर इसी फॉर्मूले को लिखू तो क्या आएगा n factorial upon n minus n minus r r factorial into n minus r factorial yes or no yes sir जड़ा इसको n minus n minus r का bracket open करना तो बेटे यह minus minus cancel हो जाएगा और इस minus से r plus का हो जाएगा तो आपके पास क्या हैगा r factorial into n minus r factorial जड़ा चेक करो left hand side और right hand side same है या नहीं या नहीं या नहीं या आगया समझ में तो एक तो एक तो n c b अगर आप से यह कह रहा है कि selection of a object out of n इस सेम है selection of b objects out of n तो इसकी दो ही possibility हैं दो possibility क्या है आइधर a is equals to b बैई c d c बात है 10 c 2 शिर्फ और सिफ 10 c 2 कहीं equal हो सकता है 10 में से 2 objects ले रहे हो तो 2 कहीं तो a और b दोनों equal होने चाहिए या फिर क्या हो सकता है जो भी हमने formula लिखा कि बैई हो सकता क्या है कि बैई हो सकता है n c a और n c n minus b yes or no अभी हमने क्या कहा था हमने कहा था के n c r n c n minus r get equal हो सकता है yes or no तो n c b को हम क्या लिख सकते हैं n upon n c n minus b लिख सकते हैं अभी हमने जो formula use किया था bete अभी हमने formula क्या कहाता NCR NC N-R के equal होता है ना हम NC B को NC N-B कह सकते हैं तो फिर हम क्या कह रहे हैं फिर हम यह कह रहे हैं कि अगर यह N है और यह B N है और यह C है तो यह B C है तो फिर C तीसी बात है A जो है N-B के equal होना चाहिए अगर a n-b के equal होगा तो b इधर चला जाएगा तो a plus b n के equal होना चाहिए बताओ यह बात समझ में आई या नहीं आई आगई सेर्ट ठीके सेर्ट तो दो चीजे हो गई दो चीजे क्या हो गई एक तो हमने कहा के ncr ncn-r होता है यह तीनों चीजे लिखलो बस फाइनली और यह यह आपका चैप्टर है ncr होता है n factorial upon n-r factorial into r factorial पहला गुसरा हमने आप से कहा ncr ncn-r के equal होता है and तीसरा अगर कभी nc a ncb के equal हो तो या तो यहां से आएगा a equals to b या फिर यहां से आएगा a plus b is equals to n n जो होगा उनके दोनों के sum के equal होगा इसका last वाले का ज़रा ध्यान से समझ लिजे 10c2 या तो 10c2 के equal होगा या फिर 10c2 10c8 के equal होगा क्यूंकि 8 plus 2 10 होता है अगर हम 10 में से 2 सेलेक्ट कर रहे हैं तो 10 में से 8 रिजेक्ट कर रहे हैं तो 2 का सेलेक्शन और 8 का रिजेक्शन बात एकी होगी सर समझ में आ गया तो यह तीन हमारे पास छोटे छोटे से फॉर्मूले हैं ncr ncr is equals to nc n minus r और nca is equals to ncb either a is equals to b और a plus b is equals to n सब अच्चे बताओ यह बात समझ में आ गई या नहीं ठीक है जी ठीक है जी तना ही है खतम है चैप्टर ओवर मुबारक हो permutation combination is done now देखो कितना चोटा सा question है अल्लाह तेरा शुक्षिए अल्लाह तेरा शुक्षिए अल्लाह तेरा शुक्षिए देखो भाई यह चोटा सा question है आप सब बच्चे कर सकते हैं इतमिनान से one one liner question है यह आपके पास first second question है आपके पास exercise 7.4 से तो अगर मैं आपसे यह कह रहा हूं बेटे nc8 is equals to nc2 ठीक है तो कौन सा फार्मूला हुआ आइदर a is equals to b और a plus b is equals to n यहां पे क्या है यहां पे 8 तो 2 के equal नहीं होता तो क्या हो जाएगा 8 plus 2 n के equal होना चाहिए yes or no तो n की value कितने आ गई 10 आप से कह रहा था find nc2 तो फिर हमारे पास nc2 जो होगा वो सीधा सीधा 10c2 हो जाएगा ठीक है अब 10c2 क्या होगा formula लगाओ n factorial upon n minus r 10 minus 2 8 factorial into r factorial 2 factorial तो क्या हो गया भई 10 9 8 upon 8 factorial into 2 factorial तो 8 से 8 अच्छा 2 को भी break करो 2 को क्या break करोगे 2 into 1 तो 2 से कितना आएगा भई 5 तो 9 5 जा 45 बताओ समझ में आया या नहीं आया यह सर अब इस सब बच्चों को आ गया अब जरा एक और करो जो हमारे पास ये दिया वाया है second वाला ये और करो चलो एक में गरूँगा एक आप करना आप से क्या कह रहा है example भी है इस पर question भी है ये हमारे पास है हमारे पास क्या है बिटे हमारे पास दिया वा है 2NC3 2NC3 upon NC3 is equals to 12 by 1 सीधा सीधा formula लिख तो answer आ जाए 2NC3 का formula क्या होगा भी 2N factorial 2N minus 3 factorial into 3 factorial N factorial N minus 3 factorial into 3 factorial is equals to 12 by 1 yes or no Sir NCR का formula होता है ये जो हमारा NCR है N factorial upon N minus R factorial into R factorial yes or no yes sir ठीक है अब आप चेक करो क्या क्या आप cancel कर सकते हो 3 से क्या हो जाएगा ठीक है अब हमारे ध्यान रखना है बिटे किसको किसके ये हमारे पास है 2N factorial और ये हमारे पास है 2N minus 3 तो 2N को 2N minus 3 तक लाएंगे एक्स्पेंड कर गे और ये हमारे पास है N factorial और ये है N minus 3 तो N को N minus 3 के तक लाएंगे लेकिन पहले मैं क्या कर देता हूँ इस N minus 3 को उपर ले जा सकता हूँ और इस N को यहां ला जासता हूँ तो ज़रा सब बच्चे ध्यान से देखो और मुझे बताओ मेरे पास जो 2N factorial था क्या मैं उसे ऐसे लिख सकता हूँ 2N factorial को कट कार नहीं सकते है अधिबा प्लीज बेटे इतनी जल्दी मत करना 2N factorial N नीचे है बेटे N factorial तो N factorial से N factorial मत काटना बच्चे चीक है बढ़ना एक्जामनर सारे माप्स काट देगा आगी बास समझ में ये से नहीं आई फ़र आगी बिटे दोनों अलग चीज़े है अगर आप से मैं कहूं 2N factorial अपॉन 10 factorial तो क्या हम 10 को काट देंगे नो सर् उपर है बेटे 20 नीचे है 10 ये सर् बेटे एक को 2N factorial तक ले जाना नेचरल लंगास और एक को सिफ N तक ले जाना हमारे पास जो उपर 2N है देखो 2N को मैं क्या लिख रहा हूं 2N, 2N-1, 2N-2 and 2N-3 यस और नो क्यूंकि नीचे मेरे पास 2N-3 था तो 2N-3 तक मैंने इसे उपन किया और नीचे से उपर चला गया N-3 factorial अच्छा नीचे क्या रह गया हमारे पास नीचे हमारे पास पहले से 2N-3 है और एक हमारे पास था N factorial तो N को भी हम ब्रेक कर रहें N-3 तक N लिखेंगे फिर N-1 लिखेंगे फिर N-2 लिखेंगे फिर N-3 factorial लिखेंगे सब बच्चे बताओ बात समझ में आई या नहीं आई दुबारा से देख लिज़े सब के सब बच्चे बस यही है थोड़ा सा खतम हो गया कुश्चन दो सब बच्चे देख लिज़े जरा कहां पे हमने क्या किया सब बच्चे दियान से देखिए मैंने सबसे पहले इस 2N factorial को किया है यह हमारे पास 2N factorial उपर नजर आ रहा होगा आपको और नीचे हमारे पास था 2N-3 तो हमने 2N को ब्रेक करना शुरू गया पहले 2N फिर उससे एक कम फिर उससे next फिर उससे next तो हम कहां तक पहुँच गए 2N-3 तक और नीचे भी 2N-3 है ठीक है फिर हम जो N-3 factorial नीचे था उसे into में ले आए तो वो into में यहां आ गया अब हमारे पास क्या है हमारे पास है N factorial और N-3 factorial तो यह N factorial तो आएगा उपर अब N factorial को हम break करेंगे N को कैसे लिखेंगे N को हम लिखेंगे N into N-1 into N-2 into N-3 factorial और राइट साइट तो 12 by 1 है अब बताओ क्या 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 कैंसिल करें N-3 से N-3 2N-3 2N-3 से 2N-3 अदीबा इधर देखो बेटे अब हम N को N से कैंसिल कर सकते हैं बेटे N को N से कैंसिल क्योंकि अब वो प्रोड़क्ट की फॉर्म में अब हमारे पास क्या रखिया गए सब बच्चे उपर देखो उपर क्या रह गए हम पास 2 तो 2 से इधर कैंसिल कर दो 6 कर सकते हो ऐसा आप सब बच्चे ध्यान से थेखो पहला वाला फेक्टर रेतen टुएंज माइनस वन कुछ नहीं कर सकते लेकिन दूसरा वाला फेक्टर 2N-2 है कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या क्या बचेगा नीचे देखो क्या रह गया और राइट साइड देखो क्या रह गया अभी कुछ और कैंसिल कर सकते हैं क्या और 2 से तो अब क्या है हमारे पैस 3N- तो 6 को इदर लाएंगे 6-1 क्या होगा और 3N-2N क्या होगा बताओ समझ में आया क्या हाँ बच्चे बताएगे कुछ समझ में आया क्या यस सर ठीक है जब आप दुबारा से कुष्टन देखो फोड़ा तेज करेंगे आप से कह रहा है 2N-C-3 अपोन N-C-3 is equals to 11 by 1 यस बताओ क्या लिखें 2N-C-3 को 2N-C-3 को क्या लिखें बताओ न जल्ली से पोन 2N-C-3 इंटो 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 3-Factorial इंटो इंटो रिएद बाइ N-Factorial न--C-3 इंटो 3-Factorial Yes, good, 11 by 1, क्या क्या कैंसिल हो रहा है, ठीक है, अब जरा मुझे वैसे ही बता दो, यहां है 2N factorial, और यहां है 2N minus 3, तो 2N minus 3 से 2N minus 3 कैंसिल कर दो, तो क्या बचना चाहिए, 2N minus 1 बचना चाहिए, 2N minus 2 बचना चाहिए, yes or no? Yes, sir, और 2N minus 3 से 2N minus 3, cancel, cancel, yes, अच्छा इदर देखो, तो यह तो cancel हो गया, सब बच्चों को समझ में आगिया यह, और नीचे हमारे पास है N factorial, और उससे नीचे है N minus 3, तो अगर N को N minus 3 तक कैंसिल करेंगे, तो N minus 3 से N minus 3 कैंसिल हो जाएगा, तो उपर क्या बचना चाहिए? N minus 1, N minus 2, yes, N into N minus 1, into N minus 2, सब बच्चे बताओ, समझ में आया या नहीं आया, यह, हाँ भई, चीक है, अब अब किसको कैंसिल करोगे, N से, चीक है, और दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह, कि 2N minus 2 से 2 common लोगे, 2N minus 2 से क्या common लोगे? 2, 2 common लोगे, तो फिर क्या बचेगा? N minus 1, तो क्या N minus 1 से N minus 1 cancel हो जाएगा? Yes, sir, उपर क्या जाएगा? 2, 2 जा? 4, 2N minus 1, 4, 2 जा, 4 से multiply कर दो, चलो लिख लेते हैं फिलाल, 2N minus 1, नीचे क्या रह गया? N minus 2, into, is equals 2? 11, multiply करो, 4, 2 जा, 8? N minus 4, and 4 बच्चे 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 बताएगे, तो फोड़ा बहुत समझ में आया गया? Yes, sir. चीक है जी? ये तो इसी में ज़्यादा time लग रहा है, calculation में, question में time नहीं है, देखो कैसे question है अब आप? जड़ा सब बच्चे देखो कितने आसान question है, सब बच्चे एक-एक, एक-एक word भी नहीं है, actually, word तो बहुत बड़ी बात है, बताओ इसका answer क्या होगा? सब बच्चे बताओ, how many codes can be drawn through 21 points on a circle? 11, 12, 13, 14, 21, so आप से कह रहा है, कितने codes बनेंगे, तो हमारे पास points available कितने हैं? हाँ, points हैं कितने हैं बस? 21, और आप से क्या कह रहा है, yes, 21, और आप से क्या कह रहा है, कि बच्चे कोड बनाने, कोड बनाने के लिए मुझे कितने points लेने पड़ते हैं? 2, तो आप से कह रहा है, कितने 2 के कॉंबिनेशन होंगे, आप क्या कर सकते हो, आप इसको इससे जोइन कर सकते हो, इससे कर सकते हो, इससे कर सकते हो, तो 4, 10, 10, तो वी नीट 2, तो हाँ मैने कॉंबिनेशन अफ 2 आर देर, 21, C2 इससे कितना, 21, C2, यह अंसर है, बस कतम हो गया, कुछ और कड़ना है, यह ध्यान यह रखना है, मैं आप से क्या कह रहा हूं, यह मेरे पास A point है, यह B point है, तो अगर हमने A, B को जोईन किया, तो A code बनेग नहीं सर, B A code और A B code अगी है, yes or no? Yes, sir. तो इसका मतलब आपको सिफ क्या चाहिए, selecting of two points out of 21, तो how many ways you can select two points out of 21, that is the answer, 21, C2. तो 21, C2, कि के सर, अब आपने गलती से एक वो picture देखी होगी, super 30, और question आचुका है, अगर हमारे पास किसी room में 21 person है, तो in how many ways they can shake hands, they can make shake hands. 21% है, कितने shake hands होंगे? 21, 22. अरे, इतना सोचने वाली बात थोड़ाई, शेक हैंड करने के लिए 2% को हाथ मिलाना है. तो अगर A ने B से हाथ मिलाया और B फिर वापस A से मिलाने लगे, तो वो तो अलग चीज बढ़ाई होगी, तो सेम होगी. सिट, आगे समझ में नहीं आया? यह सिर्ट, विन हाँ मैंने, how many ways they can shake hands, ठीक है, तो 21, C2 is the answer, simple. देखो एक कोश्चन और देखो. एक एक वर्ड भी नहीं लिखना है. आपसे कह रहा है, in how many ways can a team of three boys and three girls be selected from five boys and four girls? मुझे क्या करना है, three boys लेने, from five boys. तो selection of three boys out of five, कोई बताएगा क्या होगा? तो selection of three girls, out of four, बताओ क्या होगा? 4C3, तो selection of team, अब होगा क्या? मान लो आपने ये तीन boys ऐसे select कर लिए, ये भी तीन है, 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 और यहाँ आपने ये three girls के बना लिए, ये three girls ये हैं, three girls ये हैं, three girls ये हैं, अब क्या होगा? इसको मैं इसके साथ लूँ या इसके साथ लूँ अलग चीज़ बनेगी. तो अब हमारा एक तरह से ये permutation हो जाएगा, किसको किसके साथ रखना है, तो answer होगा 5C3 into 4C3, पहली task ये तरीके से कर रहे हैं, दूसरी B से, तो total task होगी A into B ways, ये हम करते थे थे ना? एक सब तास M ways में complete हो रही है, दूसरी सब तास N ways में complete हो रही है, तो total task M into N ways में complete होगी. तो answer क्या हो गया? 5C3 into 4C3, समझ में आया? ये, सर. देखो सर, एक question और देखो. Find the number of ways selecting 9 balls, आपको 9 balls select करने, from 6 red, आपके पास 6 red हैं, 5 white, 5 white हैं, and 5 blue और 5 blue balls हैं. If each selection consist of 3 balls of each color, हर एक में से 3 लेने हैं, तो बताओ, red में से 3 लेंगे तो क्या होगा? 6C3, white में से 3 लेंगे तो क्या होगा? 5C3, blue में से 3 लेंगे तो क्या होगा? 5C3, गया करना होगा इनको? 5C5, 5C3, पताँ. मताओ, इसका आंसर जल्दी से, Determine of 5 card combination out of deck of 52 cards if there is exactly one as in each combination. अब यहां हमारे पास selection है condition के साथ. तो आप से क्या कह रहा है? Determine the number of 5 card combination out of 52. तो अगर कोई condition ना होती, तो आंसर था 52C5. लेकिन आप से क्या करा है? There is exactly one as in each combination. हमें लेने तो 5 ही हैं, लेकिन एक हमें as चाहिए, बाकि 4 अलग से चाहिए. तो बताओ मुझे बताओ as कितने होते हैं हमारे पास? कितने एक्के होते हैं हमारे पास total? Card combination मालू मैं सब बच्चों को? 4, Sir, 4. Yes, Sir, 4 is. तो 4 में से एक ले लिया आपने. तो वो जाएगा 4C1. selection of 1. तो यह हमारे पास हो गया. अब आपको लेने ठेट है total 5. एक आप ले चुके, तो 4. अब यहां उसने क्या कहा है? उसने कहा है exactly. तो इसका मतलब अब जो बाकि 3 बचे वो नहीं लेने हैं. तो उन्हें हटा दो. एक ले चुके, 3 बचे, उन्हें 3 को अटा दो. तो यहनि कि 4 अटा दो. तो 4 अटा दिये, 52 में से कितने कार्ड बचे? 48. तो 48 में से 4 ले लो. तो अंसर आ गया 48C4 into 4C1. समझ में आया या नहीं आया? चीक है? तो selection of 4 others. 4 others कुछ भी हो सकते हैं. वो होगा 48C4, लेकिन selection of 1 that is 4C1. तो यह हमारा अंसर है. NCR, फॉर्मूला लिखना है बिटे, बस और कुछ नहीं. N डूढ़ना है, R डूढ़ना है. यहां जादा कुछ वो भी नहीं बनते हैं. चंडिशन है, कुछ जादा वराइटी अफ कुश्चिन्स. देखो जड़ा. In how many ways can one select a cricket team of 11 from 17 player? Again, same question है. अगर मुझे 17 में से 11 लेने होते, तो आंसर था 17C11. बट आप से क्या कह रहा है? In which only 5 players can bowl? 17 में से 5 baller हैं. जी के सर, others हैं, फिर हमारे पास 12. If each cricket team of 11 must include exactly 4 ballers. और मुझे 4 ballers चाहिएं. तो हो क्या रहा है? कुश्चन समझे. कुश्चन ये है, कि हमारे पास 17 players हैं. टोटल. और इन 17 में से 5 baller हैं. और 12 others हैं. लेने हमें 11. 11 players. ठीक है? तो हमारे पास क्या है? हमें ballers सिर्फ 4 ही चाहिएं. अगर baller 4 चाहिएं, तो बाकी कितने चाहिएं भई? एग्जेक्ली 4 ballers. पांच हुआ baller टीम में नहीं होना चाहिए. तो 11 करने के लिए मुझे कितने और चाहिएंगे player? 7. तो 7 मुझे कहां से लेने पड़ेंगे? अधर्स में. तो यही बिटे कॉश्चन है. तो बताओ, पांच में से चाह लेने के लिए क्या पोसिबिल्टी है? 5C1. 5C4. 4. और 7 लेने की क्या पोसिबिल्टी है? 12C7. Yes, sir. No. Yes, sir. तो हमारे पास क्या हो गया? हमारे पास 17 players हो गए और उन में से 11 हमने ले लिए. उन 11 में 4 बोलर हैं, 7 others. सब को समझ में आया? Yes, sir. एक कुश्चन और देखो. जो भी आपका computer system है, वो सिफ permutation combination पर ही है. जो भी आप mobile में कर रहे हैं, computer का मतलब यह ही है. यूजर क्या करेगा, वो सारे options उसमें already है. हाँ बै देखो, ए बैग contain 5 black, 6 red. Determine the number of ways in which 2 black, हमें 2 black चाहिए, और 3 red चाहिए. बताओ क्या अंसर आएगा जली से. बैग का क्या possibility है? 5C2. और red की क्या possibility है? 6C3. बताब. चलो जी, last question of your chapter. In how many ways can a student choose a program of 5 course if 9 course are available? Again, same thing, 9 available है. और 9 मैं से हमें 5 लेने. तो आंसर था 9C5. लेकिन यहां फिर condition है. तो condition है, तो क्या है वो देख लीजे. Actually, क्या कह रहा है? 2 specific courses are compulsory. उनमें कोई selection नहीं है. तो जिसमें selection नहीं होता, उसके लिए कोई possibility नहीं है, sir. 9 में से 2 जो हैं, वो compulsory है. तो इसका मतलब जो आपको choose करने हैं, वो अधर में से करने हैं. अच्छा, आपको जो choose करने थे, वो 5 करने थे. जैसे आपके exam में कह दे कि 9 questions आएं, 5 questions करो. बट ये पहले 2 तो आपको करने ही करने. तो इसका मतलब जो आपकी choice है, वो बाद के वाले में. तो 9 available हैं, 5 लेने हैं, लेकिन 2 compulsory हैं. तो अब अगर 5 लेने हैं, तो 2 तो यही वाले लेने पड़ेंगे आपको. कंपल सरी हैं, तो लेने ही लेने हैं. तो लेने थे 5, तो अब रह कितने गए हमारे पास? 3. तो 3 कहां से लेने पड़ेंगे हमें? 7 में से. 7 में से. तो answer क्या बनेगा? answer बनेगा 2 में से तो 2 के 2 लेने हैं, और 7 में से 3 लेने. तो यह answer होगा. समझ में आया या नहीं आया? मान लिजे, यह आपके 11 का question है basically. मान लिजे physics, chemistry, maths, bio, accounts, eco, business studies, और English और Hindi. यह 9 subjects हमारे पास available हैं. और 11 में आपको 5 subject लेने हैं. और 11 में 5 लेने हैं, और आप से कहा जाए, sir, 2 language लेनी ज़रूरी है. आप चाहे commerce stream के हो, चाहे bio stream के हो, चाहे maths के हो, तो आपको 2 लेने हैं. तो sir, हर बच्चे को 2 लेने पड़ेंगे. तो 2 C 2. 11 में लेने होते हैं 5. optional छोड़ दीजे. तो फिर आपके पास बच्चे कितने? 7. तो 7 में से कितने लेने हैं? अब कुछ समझ में आया? यस सर आया. चीक है जी? तो ये था आपका chapter, sir. कुछ नहीं करना है, NCR करना है. अब NCR आपकी मर्जी है, आप R कहां से दूनते हैं, और N कहां से दूनते हैं? तो ये है, बिटे, अगर आप बच्चों का स्कूल में हो गया है, तो आप chapter अपना करिए आराम से. जिस भी बच्चे को doubt है, वो मुझसे पूछिए. अब इंशालला पहले हम previous करेंगे. तोड़ा सा अच्छी तरीके से. और जब कम्प्लीट कर लेंगे, फिर इनको रिविजन लेंगे. और एक बार आपका मिड सेप्टेंबर हो जाए, फिर आपकी एक्स्ट्रा क्लास जो है, सेटरड़े सेंड़े में लेंगे एक्स्ट्रा कोश्चन और MCQs बेज़. जिससे के बीच बीच में आपका competition का भी चलता रहा है. जिन बच्चों का भी interest competition में होगा उनके लिए.